हेलो गाइस, जय Hind. Welcome to Jha Sir Academy for IAS. हम करने जा रहे हैं mains का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालिसिस और आज हम देखेंगे general studies paper two Indian polity section से एक क्वेश्चन। मैं उम्मीद करती हूँ गाइस आप लोगों ने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया होगा और एक बहुत अच्छा आंसर फ्रेम किया होगा। सो गाइस आज हम पढ़ेंगे cag के बारे में कि cag का क्या मेथड appointment का है या क्या उसका रोल है, इतना वाइटल रोल उसका क्यों माना जाता है। सो गाइस cag, आप जब इंडियन पॉलिटी में आप लक्ष्मीकांत पढ़ेंगे तो आप वहाँ पे भी cag के बारे में पढ़ेंगे। cag आर्टिकल 148, अ, में उसके बारे में बताया गया है, 148 टू 151 में, अ, cag के बारे में सारा सब कुछ डिटेल्स दी गई हैं, तो आपको वहाँ पे सारी की सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। तो जब आप पॉलिटी में पढ़ेंगे तो आप cag के बारे में पढ़ेंगे। तो वहीं पे गाइस जहाँ पे आप अपने cag के नोट्स बनाएंगे वहाँ पे आज जो हम पॉइंट्स पढ़ने वाले हैं उनको अपने पास क्लब करके रखिएगा। जो भी आपके, आपको ऐसा पॉइंट लगता है कि आपने अपने उन नोट्स में नहीं लिखा हुआ है, क्योंकि आपको बहुत अच्छे पॉइंट्स, बेटर पॉइंट्स मिलेंगे आज, राइट। सो गाइज सेशन को स्टार्ट करने से पहले जिन भी स्टूडेंट्स ने हमारा Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया है वो तुरंत अभी के अभी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे आपको लिंक मिलेगा Telegram चैनल का, वहाँ से आप चैनल को ज्वाइन कीजिए सबसे पहले। और उसका बेनिफिट आपको ये मिलेगा कि आपको सारी की सारी PDFs का एक्सेस मिल जाएगा, जैसे कि Current Affairs की पीडीएफ लाई जाती है या mains की ये जो हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालिसिस करते हैं इसकी भी PDFs आपको वहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाती है, तो वो आप वहाँ से डाउनलोड करके पढ़ पाएंगे। और उसी के साथ साथ जो भी वीडियो लेक्चर्स लाए जाते हैं उनकी आपको वीडियो, अ, उनका वहाँ पे आपको लिंक अपलोड कर दिया जाता है साथ ही साथ, तो आपको वहाँ से आप लिंक्स का भी एक्सेस ले सकते हैं। और गाइज़ जो स्टूडेंट सीरियसली प्रिपेयर कर रहे हैं मैं उनके लिए कहूँगी कि गाइज़ आप Current Affairs, अ, Jha Sir Academy for IAS से कीजिए, क्योंकि Current Affairs के लिए आपको कहीं और बिल्कुल जाने की ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ यहाँ पे गाइज़ रेगुलरली फॉलो करेंगे, एक से सवा घंटा पर डे आपको देने की ज़रूरत है। उसके अलावा आपको कहीं से कुछ भी पढ़ने की, प्रिपेयर करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है गाइज़, बिकॉज़ हमारे Current Affairs से बाहर का आपके एग्ज़ाम में कुछ भी पूछा नहीं जाएगा। यहाँ सब कुछ आपके इम्पॉर्टेंट, आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड कवर करवा दिया जाता है। और गाइज़ हमारा GS का प्री प्लस mains बैच रन कर रहा है, उसको ज़रूर ज्वाइन कीजिए। उसमें GS 1 2 3 4 की प्रिपरेशन करवाई जा रही है बिल्कुल ज़ीरो से, और झा सर आपको खुद मेंटोर कर रहे हैं। और गाइज़ अगर आप उस, अ, course की डिटेल्स को प्रॉपर तरीके से फॉलो करेंगे और झा सर के द्वारा दी गई गाइडलाइंस को फॉलो करेंगे तो आपका सिलेक्शन पक्का है गाइज़। तो ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा इस बैच को। और हमारा एक mains का आंसर राइटिंग बैच भी रन कर रहा है, जिसमें 500 प्लस क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराई जा रही है। हमारी एक्सपर्ट फैकल्टी है, वो आपके आंसर कॉपीज़ को चेक करते हैं और आपको इम्प्रूव करने में हेल्प करते हैं, आपको मिस्टेक्स बताते हैं आपने कहाँ पे मिस्टेक की है। और गाइस उसी के साथ साथ आपको सैम्पल आंसर भी दिया जाता है हर एक क्वेश्चन के रिगार्डिंग, और वीडियो solution भी दिया जाता है विद प्रॉपर एक्सप्लेनेशन, जहाँ से आप उसको आ, समझ सकते हैं, आपको पता चल जाएगा क्या अप्रोच रखनी चाहिए हर एक क्वेश्चन में। तो गाइज़ अगर आप सीरियसली प्रिपेयर कर रहे हैं सिविल सर्विसेज के लिए तो इन बैचेस को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। और ज्वाइन करने के लिए आप नीचे दिए गए नंबर 9713282838 पे व्हाट्सएप करके आप कोर्सेज़ की डिटेल्स ले सकते हैं और कोर्सेज़ को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए गाइज़ अपना आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। हमारा क्वेश्चन है, the Comptroller and Auditor General CAG has a vital role to play. Explain how this is reflected in the methods and terms of its appointment as well as the range of powers he can exercise. नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है। बताएं कि यह उसकी नियुक्ति की विधि और शर्तों के साथ साथ उसके द्वारा प्रयोग की जाने वाली शक्तियों की सीमा में कैसे परिलक्षित होता है। ये question guys GS two Indian polity section से लिया गया है और ये क्वेश्चन upsc ने 2018 में पूछा था। तो गाइज जब हम इस क्वेश्चन की बात करते हैं तो इसमें हमसे मेनली क्या बोला गया है कि जो cag हम बोलते हैं ना C A G CAG, Comptroller and Auditor General, उनका एक बहुत महत्वपूर्ण रोल हमें देखने को मिलता है, जो वो एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ठीक है, तो हमें क्या बताना है, हमसे क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि ये मेथड्स में और उनकी जो टर्म्स ऑफ appointment है कि किस तरीके से अपॉइंट किया जाता है या क्या टर्म्स होती हैं, उसमें ये किस तरीके से बताया गया है, कैसे रिफ्लेक्टेड है कि उनका रोल इतना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, इतनी अहम भूमिका उन हमें उनकी देखने को मिलती है, और क्या-क्या उनकी पावर्स हैं, क्या रेंज ऑफ पावर्स है जो वो exercise करते हैं, मतलब जो वो काम करते हैं, क्या-क्या उनकी पावर्स हैं जिसकी वजह से उनका इतना अहम भूमिका, उनकी इतना इम्पॉर्टेंट रोल बताया जा रहा है या इतना इम्पॉर्टेंट रोल उनका देखने को मिलता है। तो बेसिकली हम थोड़ा सा cag के बारे में अपना इंट्रोडक्शन में बताएंगे। मेन पार्ट में हम उनका थोड़ा सा मेथड और जो टर्म्स ऑफ appointment होती है उसके बारे में बताएंगे। फिर हम उनका रोल बताएंगे बेसिकली, या उनकी क्या पावर्स है, क्या उनका काम है। हमें बेसिकली उनका काम बताना है, रोल क्या है cag का, तभी हम उनका इम्पोर्टेंस बता पाएंगे कि क्या उनका इतना वाइटल रोल देखने को मिलता है। एंड में हम कंक्लूड करते हुए अपने आंसर को फिनिश करेंगे। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं।
CAG acts as the guardian of public purse and controls the entire gamut of financial administration. कि CAG क्या है, एक गार्जियन की तरह एक्ट करता है, किसका, पब्लिक पर्स का, ठीक है, जो सार्वजनिक पर्स है उसके संरक्षण का ध्यान रखता है और जो पूरा का पूरा जो फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन हमें देखने को मिलता है, वित्तीय प्रशासन है, उसकी हर एक डायमेंशन, हर एक चीज़ को कंट्रोल करता है, क्योंकि वो वहाँ पे उसको एग्जामिन करता है, हर चीज़ को देखता है, हर चीज़ की ऑडिटिंग करता है कि कहाँ पे कोई भी जो एक्सपेंडिचर है वो किस तरीके से किया गया है, किस लिए किया गया है, प्रॉपर तरीके से किया गया है कि नहीं, कहीं पे कुछ लोचा तो नहीं है, कुछ घपला तो नहीं किया गया, करप्शन तो नहीं है, हर चीज़ के बारे में वो देखते हैं। तो इसीलिए वो है, बोला गया पूरा का पूरा फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन को वो वहाँ पे कंट्रोल करते हैं। Article 148 envisages the post of CAG with a tenure of 6 years. कि आर्टिकल 148 CAG की पोस्ट के बारे में बताती है और उसमें क्या बताया गया है कि CAG जो है control, Comptroller and Auditor General, उनकी पोस्ट 6 सालों के लिए होती है। उनका जो टेन्योर होता है वो 6 सालों का होता है। He is appointed by president, उनको कौन अपॉइंट करते हैं, honourable president, and can be removed on the grounds of proved misbehaviour और इनकैपेसिटी। कि प्रेसिडेंट अपॉइंट तो करते हैं लेकिन प्रेसिडेंट के हाथ के अंडर नहीं है कि वो कभी भी जब मर्जी चाहे उनको रिमूव कर दें अपनी पोस्ट से, नहीं, वो सिर्फ कुछ ही ग्राउंड्स पे रिमूव किए जा सकते हैं जब वो प्रूव होते हैं, प्रूव होने चाहिए प्रॉपर तरीके से, या तो मिसबिहेवियर हो या फिर इनकैपेसिटी हो, या तो उनका कदाचार साबित हो जाए या फिर उनकी अक्षमता साबित हो जाए कि वो इस पोस्ट के लिए सूटेबल नहीं है। और ये भी कैसे प्रूव कैसे होगा, ये जब अ, दोनों ही हाउस ऑफ पार्लियामेंट जो है लोकसभा और राज्यसभा में देखने को मिलते हैं, वहाँ पे अगर स्पेशल मेजॉरिटी से ये रिजोल्यूशन पास हो जाएगा कि हाँ उनकी जो मिसबिहेवियर है या इनकैपेसिटी है वो प्रूव, प्रूव्ड है, मतलब प्रूवन है, एक्चुअल में उनका मिसबिहेव है या फिर वो इन, उनमें अक्षमता है, वो कैपेबल ही नहीं है उस, उस पोस्ट के लिए, तभी उनको हटा सकते हैं, अदरवाइज़ उनको नहीं हटाया जा सकता। तो एक प्रोसेस इस तरीके से ही बनाया ताकि उनका एक वो सिक्योरिटी उनके ऊपर रहे, ठीक है। Moreover, CAG's salary and allowances are charged upon Consolidated Fund of India, ensuring immunity from vote of Parliament. अब जो सैलरी और जो भी अलाउंसेस CAG को मिलते हैं तो वो सारे के सारे उनका कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से ही निकलते हैं, उनके जो भी सैलरी है और अलाउंसेस हैं वहाँ से उनको ड्रॉ करके प्रोवाइड किया जाता है, बल्कि ना कि पार्लियामेंट के वोट के। मतलब पार्लियामेंट डिसाइड नहीं कर सकती कि cag की सैलरी कितनी होगी या उनको क्या क्या अलाउंसेस दिए जाने चाहिए। ये उनके कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से आते हैं, तो वहाँ पे उनको इम्यूनिटी मिलती है कि पार्लियामेंट वहाँ पे वोट नहीं करती है कि कितनी सैलरी हो गई होगी उनकी। ठीक है। दस, there are strong inbuilt safeguards available to ensure autonomy for the CAG to effectively discharge its role. तो इसीलिए बहुत मजबूत स्ट्रॉन्ग ऐसे सेफगार्ड्स हैं जो कि cag की ऑटोनॉमी, स्वायत्तता को सुनिश्चित करते हैं, ताकि जो उनकी ड्यूटीज़ हैं, जो उनका रोल है, वो प्रॉपर तरीके से उसको कर सकें, उसको निभा सकें, अपना काम सही तरीके से बिल्कुल कर सकें और ईमानदारी से प्रॉपर तरीके से कर सकें, बिना किसी की इंटरफ्रेंस के या बिना किसी के वहाँ पे भाव के। तो वो इंडिपेंडेंटली काम करते हैं। ठीक है। तो अब हम बात करेंगे रोल की कि cag का रोल क्या है, Comptroller and Auditor general का हमें रोल क्या देखने को मिलता है, उनकी क्या भूमिका है। First is conducts legal, regulatory and propriety audit. कि जो cag है वो कानूनी तौर पे कि जो भी लीगल जो भी डॉक्यूमेंटेशन होती है, जितने भी होते हैं लीगल डॉक्यूमेंटेशन होती है, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट की है, स्टेट गवर्नमेंट की है, वो सारी की सारी लीगल डॉक्यूमेंटेशन का ऑडिट करते हैं कि सब कुछ प्रॉपर तरीके से हुआ है कि नहीं हुआ, लॉज को प्रॉपर तरीके तरीके से फॉलो किया गया है या नहीं किया गया, कहीं पे कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, राइट। दूसरा रेगुलेटरी, न्याय नियामक लेखा, ठीक है, नियामक ऑडिट की जाती है, रेगुलेटरी ऑर्डर की जो भी रेगुलेशंस है, जो भी रूल्स हैं उनको प्रॉपर तरीके से फॉलो किया गया है कि नहीं किया गया, उसका भी ऑडिट कौन करते हैं, cag करते हैं। और प्रोप्राइटी ऑडिट, औचित्य ऑडिट भी जो है वो कौन करते हैं, cag ही करते हैं। ठीक है। Next is audits expenditure from contingency fund, public fund, consolidated fund of India and the states. अब उनका क्या काम हमें देखने को मिलता है, क्या रोल देखने को मिलता है कि वो जो भी expenditure contingency fund, contingency fund कौन सा होता है, इमरजेंसी फंड, जिसमें से कुछ मान लीजिए कुछ आपदा आ जाती है, विपदा आ जाती है, तो उस टाइम पे जब फंड ड्रॉ करना पड़ जाता है इमरजेंसी के टाइम पे, तो जो आ, उस टाइम पे कॉन्टिजेंसी फंड में से पैसा निकाल के जो भी एक्सपेंडिचर किया गया है, जो भी खर्चा सरकार ने किया है, उसका ऑडिट करता है CAG, Comptroller and Auditor General, कि वो प्रॉपर तरीके से वो जो एक्सपेंडिचर निकाला गया है उसको कहाँ कहाँ लगाया है और प्रॉपर तरीके से लगाया भी है कि नहीं लगाया गया है, या फिर जो अथॉरिटीज़ हैं उन्होंने उसको अपने बेनिफिट <clears throat> अपने बेनिफिट के लिए यूज़ किया है।
पब्लिक अकाउंट, कि जो पब्लिक का अकाउंट है, लोक लेखा है, वहाँ से जो भी फंड विड्रॉ किया गया है एक्सपेंडिचर के लिए, उसको उसका ऑडिट किया जाता है, उसको चेक किया जाता है कि वो प्रॉपर तरीके से जिस चीज़ के लिए निकाला गया था, मतलब पब्लिक वेलफेयर के लिए निकाला गया था, जो पब्लिक का फंड है, जो पब्लिक का फंड कौन सा होता है, जो पब्लिक टैक्सेस वगैरह देते हैं, कि जो पब्लिक का फंड है वो प्रॉपर तरीके से उन्हीं के ऊपर लगाया गया है, उनके वेलफेयर के लिए यूज़ किया गया है या नहीं किया गया। और कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया, जो कंसोलिडेटेड फंड है, जो जिसमें सबको जो सैलरीज वगैरह दी जाती है वेरियस पर्पसेस के लिए, जो भी स्कीम्स प्रोग्राम्स वगैरह लाए जाते हैं उसमें यूज़ किया जाता है। तो इंडिया मतलब कंट्री का भी जो सेंट्रल लेवल पे भी कंसोलिडेटेड फंड हमें देखने को मिलता है और हर मतलब स्टेट लेवल पे भी हमें वो कंसोलिडेटेड फंड देखने को मिलता है। तो सभी का, सभी के एक्सपेंडिचर का वहाँ पे ऑडिट होता है। वो सेंटर का जो कंसोलिडेटेड फंड है, मतलब कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया, उसका भी ऑडिट cag करता है और हर स्टेट का जो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट्स है, हर स्टेट लेवल पे जो है फंड, उसका भी ऑडिट कौन करता है, cag ही करता है। Next is submits audit reports to president and governor for legislative scrutiny. अब क्या होता है कि उन्होंने जो वेरियस अकाउंट्स है, जो फंड्स हैं, उनको ऑडिट कर लिया, उनका ऑडिटिंग कर ली। अब वो जो उनका जो ऑडिट की रिपोर्ट वो प्रिपेयर करते हैं, वो रिपोर्ट प्रेसिडेंट को सबमिट करते हैं, मतलब जो सेंट्रल लेवल पर जैसे कि कॉन्टिजेंसी फंड है, पब्लिक अकाउंट है और कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया के जो भी ऑडिट की रिपोर्ट्स हैं वो प्रेसिडेंट को सबमिट करते हैं। और जो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट्स की रिपोर्ट होती है वो किसको सबमिट करते हैं, गवर्नर को सबमिट करते हैं। किसके लिए, लेजिस्लेटिव स्क्रूटिनी के लिए, विधायी जांच के लिए उसको C A G time to time audit reports को सबमिट करते हैं राष्ट्रपति प्रेसिडेंट के पास और राज्यपाल गवर्नर के पास, right. Next is audits the reports and expenditure of government companies, कि जो भी सरकारी कंपनियां हमें देखने को मिलती हैं, सरकार की जो जितनी भी कंपनीज हैं उनकी जो भी रिसीट्स हैं, ठीक है, और जो भी उनके एक्सपेंडिचर्स हैं, मतलब जो भी उनके पास पैसा आ रहा है और जो भी वो खर्चा किया जा रहा है सरकारी कंपनियों के द्वारा, उन सब का ऑडिट करती है। क्या होता है ना कि वाउचर्स होते हैं, जैसे कंपनी है तो वहाँ पे वाउचर्स होते हैं कि क्या उन्होंने, उनके पास किस चीज़ का पैसा आया, क्या क्या रिसीट्स आई हैं और क्या क्या उन्होंने खर्चा किया है, उन्होंने पेमेंट्स की हैं, तो उस सबके वाउचर्स होते हैं, तो उससे वो सारा मैच करते हैं, ऑडिट करते हैं पूरे के पूरे उनके अकाउंट्स की कि कहीं पे घपला तो नहीं हो रहा है, ठीक है। And entities substantially financed from the central और स्टेट रेवेन्यूज़। अब क्या होता है कि जैसे कुछ तो गवर्नमेंट की ही कंपनीज होती है, सरकारी कंपनियां होती हैं, उनका करते हैं। कुछ क्या होती हैं जो डायरेक्टली मतलब पूरे तरीके से सरकारी नहीं है, लेकिन सरकार जो है उसको फाइनेंस करती है, जैसे कि for an example autonomous bodies होती हैं। जो ऑटोनॉमस बॉडीज़ कौन सी होती हैं? जो, जो उनके मतलब रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, प्रोसीजर्स होते हैं, उनके काम होता है, वो सारा अपना खुद मैनेज करते हैं इंडिपेंडेंटली, लेकिन उनको हेल्प करने के लिए, उनको ग्रो करने के लिए सरकार उनकी मदद करती है। ठीक है, क्योंकि जहाँ पे उनको लगता है कि वो इतने केपेबल नहीं है कि वो अपने आप अच्छे लेवल तक ग्रो कर सकें, तो वहाँ पे सरकार उनकी मदद करती है फाइनेंशियली, वो उनको फाइनेंशियल ग्रांट्स देती है। तो जो भी मान लीजिए वहाँ पे एम्प्लॉयज़ वर्क कर रहे हैं तो उनकी सैलरी सरकार की तरफ से आती है, सरकार उनको ग्रांट देती है उन ऑटोनॉमस बॉडीज़ को। तो ऐसी जो एंटिटीज़ हैं या ऐसी कंपनीज़ हैं, जो भी ऐसे उद्योग एंटिटीज़ देखने को मिलती हैं, वो, अ, जिनमें सेंट्रल मतलब केंद्र सरकार या फिर राज्य सरकार स्टेट, उनके रेवेन्यू से अगर वो खर्च करते हैं, वो फाइनेंस करते हैं, मतलब कि सेंट्रल या स्टेट के रेवेन्यू से अगर पैसा जाता है उन एंटिटीज़ को दिया जाता है, तो उनका भी ऑडिट कौन करता है? cag करता है, उनके सारे के सारे अकाउंट्स का, उनकी जितनी रिसीट्स हुई हैं, एक्सपेंडिचर हुआ है, उन सब का ऑडिट कौन करता है? cag करता है। Next is acts as a guide to public accounts committee of parliament, ensuring transparency in financial administration. अब क्या होता है, जो cag ऑडिट करते हैं तो वो ऑडिट की रिपोर्ट जो बनाते हैं, तो वो रिपोर्ट क्या करते हैं, जैसे आपने बात की कि वो प्रेसिडेंट को देते हैं और गवर्नर को देते हैं, जो भी उनके अकाउंट्स थे, अ, कौन सा कंटिजेंसी फंड है, पब्लिक अकाउंट है, कंसोलिडेटेड फंड है, तो उसके अकाउंट्स वो प्रेसि-, अ, रिपोर्ट्स जो है वो प्रेसिडेंट और गवर्नर को देते हैं। लेकिन वो जो उसकी रिपोर्ट होती है ना, जो भी उन्होंने ऑडिट की होती है, वो सारी की सारी रिपोर्ट्स वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के पास फॉरवर्ड करते हैं। उसके बाद पब्लिक अकाउंट्स कमेटी उन रिपोर्ट्स को एग्जामिन करती है और फिर वो लाइमलाइट में लेके आती हैं पब्लिक के कि भाई क्या क्या अगर कुछ डिस्क्रिपेंसी है या क्या है क्या नहीं है, सरकार प्रॉपर तरीके से काम कर रही है या नहीं कर रही, सरकार प्रॉपर तरीके से एक्सपेंडिचर कर रही है या नहीं कर रही। तो वो क्या करते हैं, एक गाइड की तरह काम करते हैं पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के, क्योंकि वो उनको रिपोर्ट्स देते हैं Comptroller and Auditor general. और उससे क्या होता है कि फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन में ट्रांसपेरेंसी बरकरार रखने में मदद करता है वो, ठीक है, पारदर्शिता को सुनिश्चित करने में मदद करता है ये, किसकी, वित्तीय प्रशासन में, फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन में। सो, ये क्या थे गाइस, ये Comptroller and Auditor general के हमें रोल देखने को मिले, रोल ऑफ cag, ठीक है, जिसकी वजह से हम कहते हैं या उनके जो मेथड्स थे, उनकी जो appointment है वो इस तरीके से की जाती है, या उनकी जो रोल है, उनकी जो पावर्स है वो ऐसी है जिसकी वजह से उनका एक बहुत अहम, अहम भूमिका उनकी देखने को मिलती है, इंपॉर्टेंट रोल उनका हमारे, अ, हमारे, अ, कंट्री में देखने को मिलता है। ठीक है, हमारी इकोनॉमी में या फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन में उनका बहुत एक अच्छा रोल देखने को मिलता है हमें। सो ऑन कंक्लूडिंग नोट हम क्या बोलेंगे, its role as the highest auditing authority is intrinsically linked to the efficacy of government policies. अब इसका जो एक, अ, रोल है एक हाईएस्ट ऑडिटिंग अथॉरिटी, क्योंकि ये क्या कर रहा है, ये हर एक अकाउंट का, सरकार की हर एक अकाउंट का ऑडिट कर रहा है, चाहे वो फंड्स हैं, चाहे कोई अकाउंट है, चाहे कंपनीज़ के अकाउंट्स हैं, एक्सपेंडिचर रिसीट्स है, या उनके फाइनेंस किए हुए हैं, मतलब बेशक से जो उन्होंने खुद फाइनेंस भी कर रखे हैं थोड़ा बहुत अगर सरकार ने, सरकार के रेवेन्यू से, तो हर एक को वो ऑडिट करते हैं। तो इसीलिए सबसे हाईएस्ट ऑडिटिंग अथॉरिटी है। तो ये क्या करती है, ये गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज़ है उनमें कितनी एफिशिएंसी है, कितने अच्छे तरीके से, कितना एफिशिएंटली वो वर्क कर रही है, उससे लिंक्ड है। ठीक है, क्योंकि उसका पता निकाल लेते हैं, उसका ऑडिट करते हैं हर एक चीज़ का बहुत अच्छे तरीके से। By keeping a watch on financial aspect of good governance. अब उससे वो क्या करते हैं, क्योंकि वो सारी पॉलिसीज़ और सारा बेसिकली वो कहते हैं ना कि, अ, नॉर्मल लैंग्वेज में एक लेमैन में कि कच्चा चिट्ठा होता है सारा, तो सरकार का सारा का सारा कच्चा चिट्ठा किसके हाथ में होता है, cag के हाथ में, जिसको वो फिर उधेड़ता है कि क्या कर रखा है, क्या है क्या नहीं है, कहाँ घपला है, कहाँ ऑनेस्टी से काम किया गया है। तो एक वो क्या करता है, जो फाइनेंशियल एस्पेक्ट है ना, वो उस पर, अ, गुड गवर्नेंस इंश्योर करता है। फाइनेंशियल एस्पेक्ट में मतलब कि जो भी वो, अ, फाइनेंशियली जो भी काम हो रहा है उस पर एक नज़र रखता है, ठीक है, और उससे गुड गवर्नेंस इंश्योर करता है, thereby preserving the democratic ethos, कि लोकतांत्रिक प्रकृति को भी संरक्षित जिससे किया जा सकता है। ठीक है, so this was all for this question guys. I hope you all have like this analysis. Guides अपना, अ, फीडबैक हमारे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। So with this we end up this session today here guys. Thank you so much, have a great day ahead. जय हिंद।